Today we will discuss main method in java program ठीके कल हमने देखा था कि java program को compile कैसे करना है run कैसे करना है java की class को लिखना कैसे है ठीके आज भी हम वही follow करेंगे कि suppose करो कि हमारी d drive में एक myjava नाम का फोलडर है myjava नाम का फोलडर है हमारे सारे प्रोग्राम myjava नाम के फोल्डर में my java drive में store होंगे ठीक है कल हमने एक प्रोग्राम लिखा था class test और इस प्रोग्राम को हमने test.java से save करके इस प्रोग्राम को हमने test.java से save करके compile किया था रन किया था, ठीके, यह program successfully compiled हो गया था, ठीके, तो compiler ने इसके जो syntax wise check करके, इसमें कोई भी error नहीं था, तो यह successfully compiled हो गया, और जो हमारा myjava नाम का फोल्डर है, इसमें इसका क्या बन गया था, bytecode बन गया था, java bytecode, ठीके, that means key.class file, ठीके, उसके बाद हमने इस program को क्या किया था, run किया था, jvm को दिया था, ठीके, तो jvm ने सबसे पहले इसमें क्या check किया, कि इसमें main method available है की नहीं, और main method अगर available है, तो वो proper syntax में है की नहीं, तो इस program में कहीं से कहीं तक, .class file में कहीं से कहीं तक main method नहीं लिखा हुआ था, ठीके, source file में भी नहीं था, तो bytecode में, possibly नहीं है जाना, ठीके, तो jvm ने एक error produce किया था, main method not found, please declare main method as public, static, wide main, main method का syntax हमें बता रहा था, jvm की आपको main method को इस तरीके से declare करना है, ठीके हम यह देखेंगे आज, कि main method को इसी तरीके से क्यों declare करना है, ठीके, ऐसा ही क्यों jvm सर्च कर रहा है उसे, ठीके, उसके पहले हम यह देखते हैं, कि एक program में हम एक से ज्यादा classes लिख सकते हैं, ठीके, suppose करो कि यह program है, class test, ठीके, इसमें हम एक class or 8 कर देते हैं, class bca, class bca, ठीके, curly bracket open or close, suppose करो कि यह program हमारा test.java से save है, test.java से save है, ठीके, अब हमें क्या करना पड़ेगा इस program को जब हम compile करेंगे, ठीके, compile करेंगे, तो हमें क्या लिखना है, command prompt पर, कल हमने already path set करना भी देख लिया था, ठीके, और आपको दो बारा अगर command line, command prompt को अगर आप open कर रहे हैं, तो दो बारा आपको path set करना होगा, ठीके, जावा के program को आप temporary path set करके भी run कर सकते हैं, permanent path set करके भी run कर सकते हैं, और without path set किये बिना भी program run हो जाएगा, तो ये तीनों चीजे हम देखेंगे, लेकिन अभी आप command prompt का temporary path set करके रखें, ठीके, उसके बाद आपको क्या लिखना है, इस program को compile करने के लिए जावा C, और test.java test.java, जैसे ही program successfully compile होगा, तो myjava जो folder है, myjava जो dry है हमारी, इसके अंदर कितनी .class file बनेगी, एक या दो, हमारे source code में, हमारे source code में, दो class बनी हुई है, एक test, दूसरा bca, ठीके, जैसे ही ये program compile होगा, जैसे ही compiler इस file को execute करेगा, तो यहाँ पर दो .class file बनेगी, ठीके, यहाँ पर एक पहले से test.java file है, test.java file है, लेकिन after compilation इसमें दो .class file बनेगी, पहली इस class के लिए .class file बनेगी, test.class, दूसरा आपका bca, जो है, vca.class file बनेगा, ठीके, vca.class file बनेगा, जब आप इस program को run करें, तो वहाँ पर आपको jvm को क्या बताना है, java, और क्या देना आपको, .class file देना है, तो अब यहाँ पर यह देखना है, कि कौन सी .class file दें, ठीके, तो इस type से कोई compulsion नहीं है, कि कितनी .class file या कौन सी .class file आपको देना है, जिस भी .class file को आप देंगे, suppose करो आपने यहाँ पर लिखा java test, ठीके, तो क्या करेगा वो, इस byte code में, इस .class file में, सबसे पहले main method को search करेगा jvm, ठीके, अगर मिल जाता है तो उसको execute करेगा, और अगर नहीं मिलता है, तो error प्रोड्यूस करेगा, कि main method not found, please declare main method is public static, wide main and जो भी उसका syntax है, ठीके, suppose करो आप यहाँ पर java test की जगापर, अगर आप देते हैं, यहाँ पर java, bca, ठीके, तो भी कोई issue नहीं, तो क्या करेगा यहाँ पर jvm, इस .class file में, सबसे पहले main method को क्या करेगा, सर्च करेगा, अगर मिल जाता है, तो उसे execute करेगा, और अगर नहीं है, तो वही error प्रोड्यूस करेगा, main method not found, please declare main method is public static void main, ठीके, तो हमने यहाँ पर यह देखा कि एक program में हम n number of classes लिख सकते हैं, ठीके, इस program को test.java से ही save करना है, इस type का कोई compulsion नहीं है, आप चाहें, तो file का name कुछ भी रख सकते हैं, कल हम discuss करी चुके हैं इसको, लेकिन यहाँ पर आप इस program को चाहें तो bca.java से भी save कर सकते हैं, ठीके, लेकिन आपको जब compile करें तब आपको जिस नाम से .java file save है, वही आपको देना रहेगा, ठीके, यहाँ पर इस class के आगे कुछ भी modifier नहीं लगा है, तो यह दोनों ही class, default class हैं, या इनके आगे एक default modifier लगा हुआ है और उसे हम java में बोलते हैं, access modifier, access modifier, तो java में four types के access modifier होते हैं, number one, default, default modifier, access modifier, second one is public modifier, third one is protected modifier, last one is private modifier, private access modifier, यह चारों ही java में access modifier हैं, access modifier, अगर किसी class के आगे हमने कोई भी modifier नहीं लगाया है, कोई भी modifier नहीं लगाया है, तो यहाँ पर by default, default modifier already लगा हुआ है, ठीक है, default modifier लगा हुआ है, next lecture में हम यह भी देखेंगे, कि जो आपकी classes हैं, इनके पर कौन-कौन से access modifier हम लगा सकते हैं, ठीक है, अभी हम एक class को public modifier से लिख कर देखते हैं, कि अगर इस class को हम public बना दें, ठीक है, public class test और class bca, यहाँ पर जो test class है, उसको हमने क्या बना दिया, public class बना दिया, अब यहाँ पर क्या change आएगा, तो suppose करो कि अगर आपका program test.java से save है, test.java से save है, और test ही आपका क्या है, एक public class है, test.java से save है, तो यहाँ पर कोई problem नहीं आना है, लेकिन अब यहाँ पर source code के लिए, source code के लिए कुछ limitations बन जाएगी अगर आपके program में public class है, तो, ठीके, क्या limitations बनेंगी, वो हम देखते हैं, पहले तो हमने test.java से ही program को save किया हुआ है, ठीके, test.java से save कुया हुआ है, इसे हम compile करते हैं, run नहीं कर रहे हैं, अभी हम क्या कर रहे हैं, केवल compile कर रहे हैं Java सी test.java, तो यह program successfully compile हो जाएगा, और same folder में अगर हैं, file क्या हो जाएगा, अपडेट हो जाएगी. ठीके, अब हम क्या करते हैं यह पर, इस program को bca.java से save करते हैं, bca.java, ठीके, bca.java से save किया, और अब हमने इस program को फिर से compile किया, पिर से compile किया, तो हमने यह पर compiler को क्या दिया, Java C, bca.java, bca.java ठीक है जैसे हम compile करेंगे तो यहाँ पर एक error आएगा कि जो file का name है bca.java यह उस file का name होना चाहिए जो यहाँ पर public class है ठीक है अगर आपके program में कोई public class है तो आपका program उसी name से save होना चाहिए यहाँ पर compulsory हो जाता है ठीक है एक program में अगर आपका कोई public class है तो उस program में आपको उस file को public class के name से ही save करना पड़ेगा यह compulsion है यहाँ पर ठीक है तो आपको test.java से ही save करना पड़ेगा अगर test आपकी क्या है public class है ठीक है तो अब एक सोचने वाली बात यह है कि एक program में अभी हमने दो classes लिकी थी दोनों default थी ठीक है अभी इससे पहले और अभी हमने एक public class लिकी है एक default class लिकी है ठीक है तो कोई यह भी किसी के दिमाग में आ रहा होगा कि एक program में कितनी public classes हो सकती है ठीक है तो सोचिए जरा कितनी public classes हो सकती है एक, दो, या N number of classes हो सकती ही क्या, ऐसा कोई restriction है क्या इसके लिए, तो जब आप किसी program में public class लिखते हैं, तो compulsion क्या हो जाता है, कि you have to save that file with the public class name, with the public class name, अब suppose किजिए कि अगर एक program में, दो public class हैं, ठीक है, दो public class हैं, जो आपका test है, वो भी public है, जो BCA नीचे लिखा हुआ है, ये class भी कैसा है, public है, ठीक है, तो अब आप test.java से इस program को save नहीं कर सकते, क्योंकि यहां पर BCA भी क्या है, एक public class है, तो इस program को BCA.java से save होना चाहिए, लेकिन BCA.java से भी save नहीं हो सकता, क्योंकि यहां पर test भी क्या है, एक public class है, तो दो public class हो गई, तो simple सा यहां पर एक conclusion निकलता है, कि अगर किसी program में public class लिखना है आपको, तो वो केवल एक single class हो सकती है, एक program में हम एक से ज़्यादा public class नहीं लिख सकते हैं, ठीक है, clear? तो यहां पर, अगर आपके program में public class है, तो आपका program उसी name से save होना जरूरी है, ठीक है? उसी name से save होना जरूरी है, अब हम देखते हैं कि, कल जो हमने program लिखा था, class, test, class, test, के अंदर लिखा था, हमने public, static, wide main, wide main, parenthesis के अंदर लिखा था, हमने string, array, ox, ठीक है, parenthesis close, और यह main method का, curly bracket open, यह main method का curly bracket close, यह आपका class का bracket close, ठीक है? syntax wise सारे brackets, systematic close हैं, अब हम यहाँ पर, कल हमने देखा था, कि public क्या है, static क्या है, वाइड क्या है, और main क्या है, ठीक है? तो यहाँ पर हम पहले discuss करते हैं, कि यह चीजें क्या है, public, static, wide, main, क्या है? ठीक है, तो इसको हम देखते हैं, तो यहाँ पर, public एक modifier है, public, इजब modifier, public इजब modifier, ठीक है, सारे ही letter, small में है, ठीक है, साथ में यह keyword भी है, keywords हमेशा, small letter में ही आते हैं, ठीक है, public, यहाँ पर क्या है, एक keyword भी है, साथ में, एक modifier भी है, ठीक है, static, keyword है, और modifier भी है modifier void क्या है बताइए void क्या है C और C++ में void क्या था C और C++ लेंग्वेज में void एक data type था ठीक है? keyword भी था लेकिन C, C++ में क्या था? data type था Java के data type पता है आपको कौन-कौन से data type है? Java में क्या उसमें void है? थोड़ा सा याद कीजिए Java के data types Java के data types क्या थे आपके? byte sort int long floating में real number में थे आपके कौन से? हाँ float or double बिल्कुल करेक्ट float or double थे ठीक है तो कितने data type हो गए? कितने हो गए? byte sort int long float double float डबल और character care care chr care care and last one is याद कीजिए कुछ याद आया? बी से boolean boolean java boolean data types को support करता है boolean ठीक है? तो यह java के क्या है? data type है अब किसी के दिमाग में यह भी आ रहा होगा java की वाइड भी data type है क्योंकि आपका base क्या है? c c plus plus पढ़ क्या आप आएं तो यहाँ पर java में जो वाइड है java में वाइड एक keyword है data type नहीं है हम और इसको return type भी बोल सकते है ठीके? अगर कोई keyword method के आगे लगा हुआ है तो वो उसका return type होता है c c plus plus में भी same यही था ठीके? तो यहाँ पर white is a return type white is a return type ठीके? अगर हमें किसी method से कुछ भी data return नहीं करवाना होता है method से कोई हम data return नहीं करवाना चाहते है या कोई value return नहीं करवाना चाहते है उसको हम क्या лिख देते है white type का बना देते है compound method को white type का मतलब उस method का return type हम क्या लिख देते है, white ठीके, इसका मतलब है कि जो main method है, जहां पर भी compile किया हुआ होगा, है न, आपको पता है कहां पर compile किया हुआ है he ठीक है, देखते हागे जहां पर भी compile किया हुआ होगा, वहां पर यह जाकर क्या करता है? value return करता है. अगर आपने void लगा दिया, तो यह वहां पर जाकर value return नहीं करेगा. ठीके? main यहां पर क्या है? method name. main क्या है यहां पर? method name. method name. method name. ठीके? तो public क्या है? public is a modifier, static is a modifier, white is a return type, main is a method name. और यहां पर जो complete है यह, string args, इसको broadly, completely पूरे को, क्या बोलेंगा? command line argument. command line, command line argument. command line argument. ठीके? अब हम यह देखते हैं कि, string क्या है? तो, string is a java class. string is a java class. string is a java class. ठीके? जो की length package के अंदर है, जो java का एक universal package है, ठीके? आगे discuss करेंगे हम, तो universal package है, उसके अंदर यह है, ठीके? string class. square bracket रिप्रेजेंट कर रहा है, यहां पर array को, array, ठीके? array, array, array already cc++ में पढ़ चुके हैं, same वही array है, ठीके? args, args क्या है? array name, array name, name of array. array name, ठीके? तो यहां पर, public, user modifier, static user modifier, wide user, return type, main user, method name, string, array args, user command line argument, by forget, अगर हम करते हैं, तो string एक class है, ठीके? और, array type का है, यहां पर, एक array पास किया हुआ है, main method के अंदर, is a, command line argument, एक string type का array पास किया हुआ है, है, ठीके? हम यह भी देखेंगे, कि array ही क्यों पास किया, ठीके? यहां पर एक normal variable भी पास किया आजा सकता है, ठीके? string type का ही क्यों पास किया, यह सारी चीजे हम discuss करने वाले हैं, ठीके? अब, हम देखते हैं, कि कल हमने program को जब run किया था, तो अगर JVM के अंदर, class के अंदर, dot class फाइल के अंदर, JVM सर्च करता है main method को, और वो अगर नहीं मिलता है, ठीके? तो वो एक error प्रोड्यूस करता है, main method not found, ठीके? तो आप JVM को, JVM आपका कहां पर है? आपका program है, myjava folder के अंदर, ठीके? JVM आपका C drive में कहीं हो सकता है, ठीके? जो bin folder है, bin के अंदर, कुछ tools हैं, जिसमें, java, c b है, और java भी है, ठीके? देट मेंज compiler भी, binary folder के अंदर है, और, interpreter और JVM भी हमारा कहां पर रखा हुआ है, binary folder के अंदर, अब JVM को, बाहर से, किसी दूसरी drive से, या किसी same drive से भी, यहां पर है हमारा JVM, java, ठीके? यहां से, suppose करो, इस dart class file के अंदर, main method को, access करना चाहता है, इस dart class file के अंदर, main method को, access करना चाहता है, ठीके? JVM, has to access, main method, from the outside, ठीके? इसलिए main method को, क्या लिग दिया है? public, अगर main method, यहां पर public नहीं होता, तो JVM, इसे access, नहीं कर पाता, ठीके? तो, why main method is public? why main method is public? because, JVM has to access, main method from outside, JVM has to, access, main method, main method, from outside, ठीके? अगर JVM, main method, easily available हो सेके, इसलिए main method को, क्या लिग दिया है? public, ठीके? public, public modifier, why main method is static, why main method is static, तो, कल हमने discuss किया था, कि जो method है, method को access करने के लिए, हमें क्या चाहिए? object, ठीके? method को access करने के लिए, हमें क्या चाहिए? object, ठीके? किसी भी टाईप की method, object से access हो जाएगी, ठीके? लेकिन अगर हमें, बीना object क्रिये, कि ये भी main method को access करना हो, या किसी method को access करना हो, तो Java में ये possible है, ठीके, तो उस method को अगर आप बिना object बनाए, method को access करना चाहते हैं, तो उस method को आप क्या बना दीजिए, static, ठीके, तो कल हमने देखा था, कि हमने एक method लिखी थी, M1, ठीके, M1 एक method लिखी थी, तो M1 आपकी static भी हो सकती है, non-static भी हो सकती है, static भी हो सकती है, simple सा है, method M1 को अगर क्या बनाना आपको, static बनाना है, तो use static modifier, उसके बाद क्या चाहिए आपको, return type, ठीके, suppose करो, wait, ठीके, और ये method आपका M1, ठीके, चो ये आपका method कैसा बन गया, ठीक है एक static method बन गया ठीक है अब static method अगर बन गया है तो हमारे पास इस M1 को access करने के लिए दो facility होगी कि हम इसको object से भी access कर सकते हैं ठीक है object से भी access कर सकते हैं और इसको हम without object भी access कर सकते हैं without object भी हम क्या कर सकते हैं इसको without object भी हम इसको क्या कर सकते हैं एक्सेस कर सकते हैं ठीक है तो jvm बीना object create किये main method को क्या करता है run करता है इसलिए इस method को क्या बना दिया है static ठीक है कि jvm इसे बीना object create किये हुए भी क्या करे, access कर सके, execute कर सके, run कर सके, ठीक है, तो why static, because jvm has to run, jvm has to run main method, jvm has to run main method, main method, without creating, without creating, object, ठीक है, अगर हमें main method को, बीना object के, run करना है, या किसी भी method को, हमें, बीना object के, execute करना है, तो उस method को, हमें, क्या बनाना चाहिए, static, ठीक है, तो jvm, बीना कोई object, create कि, ये main method को, क्या कर रहा है, access कर रहा है, इसलिए main method को, क्या बनाया, static, ठीक है, why void, अगर हमें कोई value return नहीं करवाना है, no return, ठीक है, तो इसलिए method को, हम क्या बनाते है, method का return type, हमें, क्या लिखना है, void, no value return, no value return, किसको होगी value return, ठीक है, कौन execute कर रहा है, main method को, compiler, या interpreter, कौन run कर रहा है, compiler, या interpreter, बताईए, compiler is responsible for, source code, JVM, और interpreter is responsible for main method, ठीक है, JVM, एक्सेस कर रहा है किसे, main method को, ठीक है, main method को, ठीक है, main method को, तो that means कि, यह जो value, अगर यहां से कुछ return होती, तो यह किसे होती, JVM को होती, ठीक है, JVM को होती, what is JVM, और Java interpreter, तो, simple सा JVM भी क्या है आपका, binary folder के अंदर आपने देखा ही है, कि, Java का जो आपका path है, उसमें binary folder के अंदर आपने, Java, C, Java, Java doc, Java P, इस टाइप की, फाइल से देखी हैं, तो यह फाइल्स क्या हैं, यह फाइल्स हैं, आपकी .exe file है, executable file है, .exe file है, .exe file है, जो Java ने हमें अल्रेडी बना कर दिये, that means कि यह भी क्या है, application है, यह भी क्या है, software हैं, ठीक है, तो, जो भी आपका value return होगा, वो कहाँ होगा, एक JVM नाम का program है, suppose करो, JVM, ठीक है, JVM नाम का एक function है, suppose करो, ठीक है, अगर main method से कुछ आप value return करवाओगे, ठीक है, तो वो value return, अगर करवाते हो, तो कहा value return करेगा, इस JVM में, ठीक है, और JVM से user का data का कोई interchange होने का कोई तरीका है नहीं, ठीक है, तो जब आप वहाँ से कुछ data access कर नहीं सकते है, JVM से, या JVM में कुछ पूराना data पढ़ा हुआ, तो उसे access करने के आपको permission नहीं है, white, ठीक है, कि हमें JVM से कोई data interchange नहीं करना, इसलिए क्या return type रखना है, white, ठीक है, main, method name है, सारे letter इसके small है, main क्या है, method name है, ठीक है, और उसमें, जो string array asks, type का, एक command line argument पास किया हुआ है, एक command line argument पास किया हुआ है, ठीक है, हम यह देखते हैं कि एसा क्यों लिखा हुआ है, ठीक है, एसा क्यों लिखा हुआ है, ठीक है, string array asks ही क्यों लिखा, ठीक है, तो इसको देखने से पहले हम देखते हैं, एक simple सा program, ठीक है, उसके बाद आपको यह समझ में आ जाएगा, मैं एक simple सा program लिखता हूँ, same, वही class test, class test, ठीक है, सारी Java के lectures में मेरी class का name maximum time में test यूज़ करता हूँ, आप चाहें, तो अपनी class का name आप change कर सकते हैं, ठीक है, test, यहाँ पर मैंने एक method लिखा, main method, कैसा, public, public, static, public, static, public, में मेरी class का name maximum time में test यूज़ करता हूँ, आप चाहें, तो अपनी class का name आप change कर सकते हैं, ठीक है, test, यहाँ पर मैंने एक method लिखा, main method, कैसा, public, public, static, public, static, wide, main, string, याद रखिएगा, string is a class, तो string का S कैसा होना चाहिए, capital, string is a Java class, ठीक है, और ARGS, ठीक है, और यह main method का, opening curly braces, यह closing curly braces, और यह class का bracket बंद, अब इस program को हम क्या करते हैं, simple सा, compile किया हमने, तो हमने लिखा Java C, suppose करो यह test.java से source code, save है, ठीक है, test.java से, तो java C, test.java, ठीक है, program successfully compile हो जाएगा, कोई problem नहीं इसमें, उसके बाद हम इस program को क्या करेंगे, run करेंगे, तो हम JVM को क्या देंगे, Java और उसका byte code, test, ठीक है, यह क्या है, आपका, dot class file है, जो test लिखा हमने, JVM के साथ, यह क्या है, आपका, byte code है, test.class file है, ठीक है, तो, जैसे हमें enter करेंगे, तो हम यह देखेंगे, कि पहले हमारे पास, जब हमने main method नहीं लिखा था, तो एक error आ रहा था, main method not found, ठीक है, and so on, please declare, इस type से, ठीक है, लेकिन अभी आपके पास कोई error नहीं आएगा, ठीक है, और कोई output भी नहीं आएगा, क्योंकि main method के केवल हमने syntax लिखे हैं, ठीक है, main method में क्या print करवाना है, इस type कोई code अभी हमने नहीं लिखा है, ठीक है, अब suppose करो कि इस program को मैं फिर से run करता हूँ, ठीक है, फिर से run किया मैंने, ठीक है, compile एक बार कर लिया है, ठीक है, जब भी आप source code में change करें, तो प्रोग्राम को compile करना जरूरी है, अधर्वाइस आपका पुराना byte code ही run होगा, जो नए नए java programming करते हैं, उनके साथ ये problem आती है, कि वो java के source code में कुछ change करते हैं, लेकिन program को save नहीं करते हैं, save कीजिए, उसके बाद compile कीजिए, और compile करने के बाद ही run कीजिए, तो उनके साथ क्या problem आती है, कि वो .java file जो है आपकी, उसमें तो change करते हैं, save भी करते हैं, ठीके, लेकिन compile नहीं करते हैं, वो program को direct क्या कर देते हैं, run कर देते हैं, that means कि पुरानी bytecode, जो bytecode है पुराना, उसी को execute करते हैं, और उन्हें लगता है कि मैंने जो change किया, वो तो effect दिखी नहीं रहा है, तो जब program को save करें, program को save करने के बाद compile करें, compile करने के बाद ही run करें, ठीके, अगर आपके पास ऐसी कुछ error या mistakes हो रही है, कि आप कुछ change कर रहे हैं, ठीके, और उसका effect नहीं दिख रहा है, तो सीधे से समझेए, कि आप क्या कर रहे हैं, पुराना bytecode चला रहे हैं, आपको program को फिर से compile करना है, ठीक, ठीके, तो यहाँ पर java c test.java से program हमने क्या किया, फिर से compile कर लिया, ठीके, इसका कोई फरक नहीं पड़ेगा भी, ठीके, bytecode जो है, उसमें कोई change नहीं आएगा, लेकिन, अब मैंने यहाँ पर क्या किया, java test, ठीके, और मैं यहाँ पर क्या लिख रहा और enter किया, ठीके, आप बताईए क्या error आएगा, क्या कोई error आएगा, या चलेगा, ठीके, क्या किया हमने, jvm को हमने test.class file दी, ठीके, लेकिन साथ में उसके space देने के बाद कुछ हमने mca, bca और be, इस टाइब के कुछ, string लिख दियें या what's लिख दियें, ठीके, क्या होग क्या होगा, ठीके, क्या होगा, error नहीं, कोई error नहीं आएगी, definitely, program compile successfully, successfully होगा, चुकि हमने इसमें कुछ लिखा ही नहीं है, main method के अंदर, ठीके, कुछ print करवाने का, तो output कुछ नहीं आएगा, लेकिन program successfully run भी होगा, क्यों, क्योंकि आपने यहाँ पर जो mca, bca, और be लिखा mca, bca और be लिखा, तो आप क्या कर रहा हो इसको, command line argument प्रोवाइट कर रहा हो, ठीके, यह जो आपने लिखे, तीनो, यह क्या है, यह value सीधी कहां जाएगी, कहां store होगी यह, इस array में store होगी, ठीके, यह तीनो ही value, किसमें store होगी, इस array में store होगी, ठीके, इस array में, अगर आप, args, args आपका क्या है, args आपका क्या है, array name है, ठीके, array name है, तो अगर आप args 0 को print करवाएगे, तो वो mca print करेगा, args 1 को print करवाएगे, तो वो bca print करेगा, args 2 को print करवाएगे, तो वो be print करेगा, मतलब आपने जो यहाँ पर value दी, इसे क्या बोलेंगे हम, यह command line value है, command line command line value okay command line value okay so आप यहां पर चाहें तो आप मैंने क्या लिखा 3 string लिखे क्या इसा restriction है कि 3 लिखे नहीं कोई restriction नहीं आप क्या करें केवल mca लिखे और enter मारे program successfully run होगा कोई problem नहीं आएगी मतलब आपने क्या लिखा एक argument लिखा फिर हमने वापस bca लिखा फिर एंटर मारा अब हमने क्या किये command line से दो value enter करी ठीक है एंटर की तो अभी भी कोई problem नहीं आएगा ठीक है उसके बाद हमने क्या किया b e लिखा ठीक है b e इसके बाद भी कोई problem नहीं आएगी ठीक है इसके बाद हमने क्या लिखा? सब्सक्रोज करो कि इसके बाद हमने लिख दिया IPS IPS है, ठीके IPS है, अभी भी कोई प्रोब्लम नहीं आएगी, ठीके, तो आप कमांड लाइन से अगर, एक वैल्यू देना चाहें, तो दे सकते हैं, तो दे सकते हैं, तीन वैल्यू देना चाहें, या एन नमबर अफ वैल्यू आप दे सकते हैं, तो यसा कौन सा वैरियाबल है, जो यह फैसलिटी प्रोवाइड करता है कि मैं सिंगल वैल्यू को भी स्टोर कर लूँगा, दो वैल्यू देंगे, टू वैल्यू तो उसे भी स्टोर कर लूँगा, एन नमबर अफ वैल्यू को भी स्टोर कर लूँगा, तो इस टैप का केवल आपने एक वैरियाबल पड़ा, और वो है आपका, कुन सा, अरे, अरे, अरे आपको यह किस टाइब का वैरियबल चहिए? अरेड टाइब का छहिए, ठीके? अगर आपको इससे पहले जब हमने प्रोग्राम की अभी रंच यह टादी थी, ठीके? यह चिजे भी हटा दी थी, ठीके? और डाइरेक्ट एंटर किया था, प्रोग्राम सक्सेसफूली क्या हो रहा था, run हो रहा था, मतलब एक भी value हमने नहीं दी तो, अरे को अगर आप कोई value नहीं देना चाहते हैं, command line से तो नहीं दें, तो भी चलेगा, single देंगे तो चलेगा, double देंगे तो चलेगा, n number of value को वो क्या कर सकता है, store कर सकता है, ठीके, थोड़ा सा और magic देखते हैं, कि य क्या कर दिया, क्या कर दिया, कि दो तो हमने character type के दिये, या string type के दिये, ठीके, और third वाला क्या कर दिया, हमने, एक integer type का दिया, ठीके, लेकिन, अब आप enter करेंगे, तो क्या error आएगी, अभी भी program आपका successfully run होगा, क्यों, क्योंकि यहां पर आप जितनी भी value दे रहे हैं, य ठीके, main method इसको कैसे ले रहा है, string में ले रहा है, ठीके, string में ले रहा है, ठीके, तो, यहां से जो भी value आप दे रहे हैं, वो कैसी है, string type की है, ठीके, जब हम detail में command line argument पढ़ेंगे, तब आपको, और मैं इसके practical example बना के बताऊँगा, ठीके, और किस type से value दे सकते हैं, वो भी बताऊँगा, ठीके, तो, यहां पर, इतना ही, अब, string type का ही क्यों, ठीके, यहां पर, सोचने वाली बात है, कि array type का क्यों, क्योंकि, हमें अगर एक से ज़्यादा value देना है, ठीके, तो, normal variable, single value, hold करता है, ठीके, अगर multiple values, store करवाना है, तो, हमें क्या चाहिए, array, ठीके ARGS क्या है, array का name है, इसकी जगा पर आप कुछ भी लिख सकते हैं, कोई issue नहीं है, ARGS की जगा पर आप कुछ भी valid identifier, लिख सकते हैं, मैं यहां पर BCA लिख देता हूँ, BCA, ठीके, तो, कोई issue नहीं, ठीके, यह चलेगा, मतलब, आप कोई सा भी valid identifier का use कर सकते हैं, ठीके, लेक ठीके, अब हम यह देखें, कि string type का ही क्यों, ठीके, यह दोनों चीज़े हमें clear हो गई, array type का क्यों, ARGS, array name है, change कर सकते हैं, करके देखिएगा, ठीके, और program आपका कोई problem नहीं देगा, successfully run होगा, अब हम यह देखते हैं, कि string type का ही क्यों, ठीके, string type का क्यों, command line से हम कुछ भी value दे सकते हैं, ठीके, जो java के data type हैं, जैसे हमें byte type की देना है, salt type की देना है, long type की देना है, float type की देना है, कुछ भी value हम यहां से दे सकते हैं, और वो सारी कि सारी main method क्या करेगा, command line argument में उसको store कर लेगा, ठीके, अब, string type का क्यों, string type का इसलिए, कि string जो आपका data है, string can convert into byte, string can convert into sort, string can convert into integer, string can convert into long, string can convert into float, double, ठीके, इसलिए string type का लिए है, ठीके, कि किसी भी primitive data type में convert हो जाए, इसलिए क्या लिए है, command line argument, string type का, ठीके, तो आप समझ में आया, public क्यों, क्योंकि, jvm main method को, बाहर से access कर सके, ठीके, static क्यों, क्योंकि jvm main method को, main method को, बीना object create किये, run कर सके, ठीके, void return type है, कि, ये main method, jvm को जाकर, कोई value return नहीं करे, ठीके, क्योंकि, हमें कोई उससे लेना देना नहीं है, ठीके, main method का लिए, क्या है, एक, command line argument है, command line argument है, string type का, इसलिए, कि, string किसी भी primitive data type में convert हो सके, इसलिए, string type का लिया, array type का, इसलिए लिया हुआ है, कि, command line से, आप, n number of values को, supply कर सके, ठीके, ARGS, array name है, ठीके, तो मेरे ख्याल से, आपको, पूरा picture किलियर हो गया होगा, कि main method को, public static, wide main, और ऐसा ही क्यों लिखते हैं, ठीके, अब एक चीज यह है, कि, आपके जो modifier है, modifier का, जो order है, आप उसको क्या कर सकते हैं, interchange कर सकते हैं, order को, ठीके, modifier का, ठीके, याद रखिएगा, modifier का, ठीके, public static, दोनों ही modifier है, इनको आप, interchange कर सकते हैं, मतलब हम यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, static public लिख सकते हैं, कोई issue नहीं, static, public, static, public, ठीके, तो program आपका successfully compile भी होगा, successfully run भी होगा, इनका place हमने interchange इसलिए किया, क्योंकि modifier का rule है, कि modifier का जो place है, आप उसको interchange कर सकते हैं, उनका order interchange कर सकते हैं, ठीके, तो हम static public void main भी लिख सकते हैं, और आप करके definitely इसको देखिएगा, ठीके, अब हम क्या करते हैं, प्रोग्राम में कुछ data display करवाते हैं, ठीके, कुछ data display करवाते हैं, ठीके, कुछ data display करवाते हैं, तो हमने यहाँ पर लिखा, ठीके, सारी चीजे clear होगी आपको, यहाँ पर लिखा मैंने, system, system का s capital, system का s capital, because system is a class, system, dot, out, dot, print, ठीके, system, dot, out, dot, print, और यहाँ पर लिखा मैंने, welcome, ठीके, अब जब आप इस प्रोग्राम को क्या करेंगे, फिर से सेव कीजिए, फिर से, सेव कीजिए, test.java से, ठीके, और compile कीजिए, java c, test.java, test.java, ठीके, उसके बाद, प्रोग्राम सक्सेसफूली compile हो जाएगा, उसके बाद आप कहां जाएंगे, java, और क्या लिखेंगे, यहां पर, test, ठीके, java, test, और enter करेंगे, तो output will be welcome, output will be welcome, ठीके, तो यहां पर, आपका output क्या है, welcome, ठीके, आप अपना नाम प्रिंट करवा सकते हैं, जो भी, इस print method को देंगे, आप यहां पर double code में, वो आपका क्या हो जाएगा, output में दिखेगा, ठीके, अब system क्या है, system का this capital है, तो आप समझ चुके होंगे, कि system क्या है, system एक class, ठीके, system एक class है, out क्या है, देखते हम, out क्या है, और print क्या है, ठीके, print के पीछे, parenthesis लगा हुआ है, ठीके, हम जानते हैं कि किसी भी name के पीछे, अगर parenthesis होता है, तो 100% वो क्या है, method है, ठीके, तो यहाँ पर print method है, दो चीजे हमें किलियर हो गई, कि system एक class है, system एक class है, और print एक method है, अब बचा है कि out क्या है, out क्या है, ठीके, हम देखते हैं कि out क्या है, ठीके, किसी को पता है, तो बता सकता है, out क्या है ठीक है out 99% student बताते हैं कि out is a object out is a object ठीक है अभी हमने object के बारे में कुछ भी नहीं देखा है लेकिन फिर भी out को क्या बोलते हैं कि out is a object of system class इस टाइप से बताते है out is a system.out लिखा है तो क्या सोचते हैं वो की system class का out क्या है object है लेकिन हम देखते हैं कि क्या है ठीक है एक चीज और notice करने वाली यहां पर है कि मैंने आपको किसी भी package को import करना नहीं बताया ठीक है जैसे c c++ में आप क्या करते हैं c c++ में आप क्या लिखते हैं सबसे उपर program में has include और यहां पर लिखते हैं आप कुछ header files stdio.h ठीक है programming में starting में आप लिखते हैं इस तैप से यहां पर has include और यह क्या है आपका header file यस टैप से लिखते हैं तो सेम जावा में इसकी जगा पर किया लिखते हैं अप header file सहीं इन लिखते हैं जावा में इसकी जगा पर क्या है? packages है, ठीक है packages है झासे एक जावा में iowa Arg package है, IO package है, Net package है, ठीके, एस टेप से जावा में, भूस सारे packages हैं, और packages इसके अंदर क्या होती, classes होती, interface होती, abstract classes होती, ठीक के, जब हम आगे पढ़ेंगे, तो आपको, zegमें आपको, interface का भी, idea हो झाएगा, abstract class का भी idea हो जाएगा, सारी चीजे clear हो जाएगी तो अभी हम वापस कहा आ जाते है कि यहाँ पर हमें कुछ import करना रहता है ठीके, क्या लिखते हैं import keyword ठीके, import ठीके, और यहाँ पर लिखते हैं फिर क्या इस टाइप से लिखते हैं java dot java dot io dot dot स्टार, ठीके, और सेमी कॉलन सबोस करो इस टैप से लिखते हैं ठीके, तो यहाँ पर notice करने वाली बात क्या है कि import तो क्या है आपका keyword है, जैसे आपका has include है ठीके, और जहाँ पर आपने header file लिखी है, वहाँ पर क्या आ गया आपका package आ गया java dot io क्या है यहाँ पर एक package है और जैसे आप multiple header files लिख सकते हैं जैसे यहाँ पर आप क्या लिख सकते हैं एक और header files लिख सकते हैं, इसका order कोई माईने नहीं रखता, ठीके, has include generally दो header file famous है, cc++ में conio.h conio.h same way से ही आप यहाँ पर और package इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीके, इंपोर्ट java dot lang dot start, ठीके, इसको लेकिन अभी compile करके, save करके, run करने का नहीं है, ठीके, अभी run नहीं करना है, ठीके, तो multiple packages हम लिख सकते हैं, अब यहाँ पर थोड़ा सा हम यह देख लें, कि java क्या है, आई वो क्या है, तो java यहाँ पर कुछ भी नहीं, जैसे आप simple से आपने, c dry, d dry, या आपके computer में फोल्डर बनाते हैं, ठीके, एक यह फोल्डर है, ठीके, तो java क्या है जावा एक फोल्डर है, ठीके, जावा क्या है, एक फोल्डर है, ठीके, इस फोल्डर के अंदर, आई वो क्या है, एक सब फोल्डर है, जावा फोल्डर के अंदर क्या है, आई वो क्या है, एक सब फोल्डर है, ठीके, फोल्डर के अंदर फोल्डर है, सब फोल्डर है, ठीक तो यहाँ पर java.lang package को आपको import नहीं करना यह आपको implicitly available रहता इसको आपको hard code में लिखने की जरूरत नहीं है ठीके तो अब यहाँ पर इस program में program मैंने आपको compile करके run करना बताया लेकिन कोई भी package import उस समय हमने नहीं किया था ठीके लेकिन program आपका successfully compile भी होगा run भी होगा कुछ लोगों ने करके देख भी लिया होगा ठीके कोई problem नहीं आएगी लेकिन यहाँ पर हमने java की दो classes यूज की है string और system ठीके string और system दोनों ही java की क्या है classes है लेकिन कोई भी package हमने इंपोर्ट नहीं किया था ठीके तो मैं बता रहूँ आपको की जो आपका java.lang है वो क्या है आपका एक universal package है और by default implicitly available रहता है ठीके तो अगर कोई आपसे पूछता है की string और system कौन से package के अंदर है तो यह java.lang package के अंदर store है ठीके इसलिए आपका program चल गया कि यह implicitly by default आपको क्या है अवेलेबल है आपने वो package import करके रखा है by default ठीके लेकिन आपको hard code में नहीं लिखना है ठीक तो यहाँ पर यह तो समझ में आ गया कि system एक class है out का picture अभी clear नहीं हुआ है ठीके और कल हमने देखा था पिछले lecture में कि अगर कोई method वापस आते हम method पर static method है तो उसको execute करने के दो तरीके थे using object और using class name ठीके using class name suppose करो कि m1 अगर कोई method है m1 अगर कोई method है test class की ठीके तो m1 test class का अगर हमारे पास कोई object create किया हुआ नहीं है तब भी हम m1 को अगर m1 static है m1 अगर static है तब भी हम access कर सकते हैं कैसे हमें क्या लिखना है test test dot m1 test dot m1 ठीके जब भी कोई method जब भी कोई method class के नाम के साथ आए तो 100% आप समझ जाहिए कि वो method static ठीक है अगर कोई class के नेम के साथ आ रहा है execute हो रहा है या आप access कर रहे है तो 100% method के साथ static method ठीक है यहाँ पर out को भी आप क्या कर रहे है? out को भी आप क्या कर रहे है? system dot out लिखा है ठीक है? तेस्ट की जगह पर आप क्या लिख दीजिए यहां पर ठीक है टेस्ट की जगह पर टेस्ट क्लास थी तो system भी तो class है system.out ठीक है यहां पर out के पीछे parenthesis नहीं है that means out कोई method नहीं है ठीक है लेकिन out जो कुछ भी है वो 100% कैसा है static type का है कैसा है static type का है ठीक है system.out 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 तो system क्या है class है out क्या है out variable भी हो सकता है object भी हमने clear नहीं किया लेकिन 99% students क्या समझते है कि out क्या है object है ठीक है लेकिन out object नहीं है out क्या है out एक data field है या फिर variable है out क्या है variable है ठीक है object बोलना सही नहीं है ठीक है out क्या है एक data field है, ठीक है? कहां पर है, system class के अंदर रहे है, out क्या है? एक data field है, system class के अंदर है, ठीक है, देखते है हम किस type से, out को देखते हम, ठीक है, तो यहां पर हमने लिखा ऐसा, public class system, Java की class है, हम नहीं बना सकते हैं इस type से, लेकिन हम by example देख रहे हैं public class system थीक है public है इसलिए हम access कर पा रहे है system class java ने केसा दिया is a public इसलिए हम system class को access कर पा रहे है अब अगर हम देखें यहां पर तो out को देखें तो जब आप system class को open करके देखेंगे मैं कमांड बताऊंगा कि आप Java की class के अंदर क्या-क्या रखा हुआ है, कौन सी method है, कौन से variable है, वो अगर आप देखना चाहें, तो देख सकते हैं, ठीके, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक जगह, बहुत सारा data रखा हुआ है, इसमें, system class के अंदर, लेकिन यहाँ पर print stream, print stream, print stream, print का P बड़ा, S बड़ा, ठीके, print stream is a class, Java camel case को follow करता है, जब भी word आपका change हो, तो जो first letter होगा, वो फिर से क्या हो जाएगा, आपका capital हो जाएगा, ठीके, capital हो जाएगा, तो यहाँ पर definitely print stream is a class, ठीके, print stream is a class, print stream out, public final, थोड़ा सा change करते हैं इसको, कैसा लिखा हुआ है, public, static, final, ठीके, final, जो modifier है, उसको हम बाद में discuss करेंगे, final modifier की एक special class होगी, ठीके, जिसमें आपको पता चल जाएगा, कि final modifier का use कहा करना है, क्यों करना है, ठीके, तो बाद में देखेंगे, ठीके, तो system class के अंदर इस type से हैं, ठीके, तो system class के अंदर, suppose करो कि, CC++ में आप variable declare करना जानते ही हैं, तो किस type से variable declare करते हैं, आप suppose करो integer है, ठीके, तो सेम यहाँ पर out भी क्या है, एक variable type से ही है, या data field हम बोल सकते हैं, ठीके, लेकिन object नहीं है, ठीके, तो यहाँ पर, केसा declare है, static, केसा declare है, static, ठीके, इसलिए हम क्या कर सकते हैं इसको, system.out से access कर सकते हैं, system.out, ठीके, out is a static data field, which is declared inside system class, inside system class, is a static, as a static, as a static. ठीके, as a static, that's why, we can access out by system.out, ठीके, system.out, ठीके, और system.out, ठीके, और system.out completely मिलकर क्या है, एक output stream को represent करता है, output stream, output stream, ठीके, अभी थोड़ा सा इतना ध्यान रखी हैं आप, कि अगर इसके आगे final लिखा हुआ है, that means, we cannot change the value of system.out, ठीके, system.out, किसी variable को अगर final लिखा है, तो उसकी value हम change, नहीं कर सकते हैं, we can't re-initialize, we can't re-initialize, जावा ने जो कर रहा है, वो enough है, उसके लिए हम, या कोई भी developer, user, उसको re-initialize नहीं कर सकता है, because of final modifier, ठीके, तो, what is out, out is a static data field, which is declared inside system class, which is declared inside system class, that's why, we can access out by system.out, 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 ठीके, system.out, अब यहाँ पर एक चीज नोटिस करने वाली है, कि, जो system.out है, वो किस type का है, किस type का है, print stream class type का है, print stream class type का है, ठीके, जो out है, वो, declared तो system class के अंदर है, लेकिन उसका type क्या है, print stream, ठीके, print stream class का, एक क्या है, वो reference variable है, ठीके, print stream class का क्या है, reference variable है, ठीके, reference variable है, ठीके, तो, अब, अगर हमें print stream class का कोई method access करना हो, तो print stream type का कोई, ready mate, object हमें क्या चाहिए, ready mate, object चाहिए, ताकि हम उस class की method को access कर सके हैं, ठीक है, out यहाँ पर system class का कोई object नहीं है, system class के अंदर वो is a data field variable declared है, ठीक है, अब out का type print stream है, ठीक है, तो print stream की किसी method को access करने के लिए हमें क्या लिखना पड़ेगा, suppose करो print stream एक class है, print stream एक class है और इसके अंदर, print stream class के अंदर एक method है, print, print एक method है, print एक method है, तो इस print method को अगर मुझे access करना है, print method को अगर मुझे access करना है, तो मुझे क्या चाहिए, print stream class का कोई object चाहिए, ताकि मैं उससे method को access कर सकूँ, ठीक है, तो इसलिए हम क्या लिखते हैं यहाँ पर dot print, print is a method आप print stream class print stream class और print stream class IO package के अंदर है print stream class IO package के अंदर है ठीके, तो completely clear हो गया होगा आपको system dot out ठीके तो आज हमने क्या देखा main method का एक syntax देखा कि main method को public static void main main क्या चीज हैं और ऐसा ही क्यों लिखते हैं ऐसा ही syntax क्यों लिखें ठीके ऐसा ही syntax क्यों लिखें तो वो भी हम देख लेते हैं ऐसा syntax क्यों लिखें क्योंकि JVM main method को जब search करता है किसी class में तो वो इसी format में करता है ऐसा क्यों करता है क्योंकि JVM JVM जो आपका software है उसमें main method को इस ही type से क्या कर रखा है, configure कर रखा है public static void main string array arks ठीक है string array arks arks ठीक है semi-colon ठीक है जब JVM के अंदर main method को इस ही type से configure कर रखा, इसलिए वो इस type से search करता है, ठीक है suppose करो कि अगर आपके पास मैं 5-6 students के mobile ले लूँ जो लगभग एक जैसे होंगे, ठीक है suppose करो मैंने 5 mobiles ले लिए ठीक है, और एक जैसे है all are in white colors, ठीक है और same company, ठीक है तो उनको अगर मैं इंटरफेस दिखाओ, suppose करो उसमें से एक mobile मैंने height कर दिया 4 mobile है और मैंने उसी student को बुलाया, जिसका mobile मैंने height करके रखा है, अगर वो search करेगा ठीक है, तो वो यहाँ पर 4 mobile है लेकिन वो अपना mobile नहीं ढूंढ पा रहा है और बोलेगा कि इसमें मेरा mobile नहीं है ठीक है, तो JVM भी इसी type से, जो उसके inside में JVM program के अंदर main method को इसी type से configure किया हुआ है इसलिए main method को वो किसी byte code में इसी format में ढूंढता है इसलिए main method को ऐसा ही आपको लिखना है public static wide main string array ठीक है, तो practice किजिए इस program की बना के देखिए, ठीक है change करके देखिए, programming में जब तक आप change नहीं करेंगे change करकर के देखिए और अपना दिमाग लगई है उसमें ठीक है, और compile and run करके program को समझने की कोशिज कीजिए ठीक है, that's all जब है?